हेलो my dear students, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को सेकेंड ईयर का जो रेनबो पार्ट टू किताब है, ट्वेल्व का जो रेनबो पार्ट टू किताब है, इसी किताब का जो पहला लेसन है, lesson one, Indian civilization and culture, भारतीय सभ्यता और संस्कृति, इसी का जो राइटर हैं महात्मा गांधी, इनके बारे में आप लोगों को बताने जा रहा हूं। आप ये कह सकते हैं कि अबाउट ऑथर, यानी ऑथर के बारे में मैं आप लोगों को कुछ जानकारी देने जा रहा हूं, ठीक है। इससे आपका कुछ ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन में बन जाएगा। ध्यानपूर्वक आप इस वीडियो को देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। मोहनदास करमचंद गांधी, ये मोहनदास करमचंद गांधी, गांधी जी का पूरा नाम है, is popularly known as Bapu, यानी मोहनदास करमचंद गांधी is known का मतलब हुआ जाने जाते हैं, महात्मा गांधी जाने जाते हैं। पॉपुलरली मतलब लोकप्रिय हैं, यानी लोगों के द्वारा ये जाने जाते हैं। एज के रूप में बापू और the father of the nation, मतलब ये हुआ कि मोहनदास करमचंद गांधी लोकप्रिय नाम से जाने जाते हैं और वो लोकप्रिय नाम है बापू। आइए आप कह सकते हैं the father of the nation. Father of the nation का मतलब हुआ राष्ट्र पिता के नाम से। He was born on second October, इनका जन्म हुआ था सेकेंड अक्टूबर को 1869 में, ठीक है। एंड एसेसिनेटेड, इनकी हत्या हुई थी, हत्या इनकी कर दी गई थी नाथूराम गोडसे के द्वारा 30 जनवरी 1948, यानी 30 जनवरी 1948 को इनकी हत्या की गई थी। जबकि इनका जन्म कब हुआ था तो 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में। He was a spiritual leader. Spiritual का मतलब होता है आध्यात्मिक, यानी ऐसे व्यक्ति जो पूजा पाठ, धर्म ग्रंथ, इन सब चीज़ों पर विश्वास रखते हों। तो he was a spiritual leader का मतलब हुआ कि महात्मा गांधी एक आध्यात्मिक नेता थे, ठीक है। He used truth and non violence, यानी वह महात्मा गांधी की बात हो रही है, ही जो प्रोनाउन लगा है महात्मा गांधी के लिए लगा है। यूज्ड ट्रूथ, महात्मा गांधी सच्चाई का प्रयोग करते थे। एंड नॉन वायलेंस का मतलब हुआ अहिंसा, यानी ये झगड़ा करना नहीं चाहते थे किसी से, ठीक है।
As the chief weapons against the British rule. तो ये सच्चाई का और अहिंसा का जो प्रयोग करते थे के रूप में, मुख्य हथियार के रूप में, एज मतलब के रूप में, चीफ वेपन्स मतलब मुख्य हथियार के रूप में करते थे। अगेंस्ट द ब्रिटिश रूल, किनके खिलाफ में, तो देखिए अगेंस्ट का मतलब होता है खिलाफ, तो ये किसके खिलाफ में यूज करते थे ये दोनों, तो ब्रिटिश रूल के खिलाफ में प्रयोग करते थे, अंग्रेजों के खिलाफ में। फ्रॉम 1915 टिल 1948, यानी 1915 से 1948 तक, टिल मतलब तक, ही कंप्लीटली डोमिनेटेड यानी यह पूर्णतः छाए हुए थे। डोमिनेटेड मतलब छा जाना, लोकप्रियता इनकी बहुत ज़्यादा थी, ठीक है, या आप ये कह सकते हैं कि इनका बोलबाला बहुत था। तो कंप्लीटली डोमिनेटेड यानी पूर्ण रूप से छाए हुए थे इंडियन पॉलिटिक्स में, भारत के राजनीति में। माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, ये इनकी आत्मजीवनी का नाम है, बहुत इंपॉर्टेंट है। My experiment with truth is his autobiography, इनकी आत्मजीवनी क्या है, my experiment with truth. He wrote numerous article, इन्होंने बहुत सारे लेखों को लिखा। न्यूमरस मतलब अनेक या बहुत सारे कह सकते हैं। रोट लिखा, चूंकि पास्ट टेंस की घटना हुई है। आर्टिकल्स मतलब लेखों को। फॉर यंग इंडिया, युवा भारत के लिए। He was a great thinker, वह यानी Mahatma Gandhi, a great thinker was मतलब थे क्या, तो एक महान विचारक, एंड ग्रेट मास्टर और महान स्वामी थे। क्या कहते थे, तो of chaste idiomatic English. Chaste का मतलब यहाँ पर शुद्ध हुआ, तो शुद्ध आइडोमेटिक मतलब मुहावरेदार, इंग्लिश मतलब अंग्रेजी, शुद्ध मुहावरेदार अंग्रेजी के ये क्या थे, स्वामी थे। देखिए फिर से समझिए इस लाइन को। He was a great thinker, ये विचारक तो थे ही, महान विचारक थे, साथ में ग्रेट मास्टर का मतलब इ-, इनके पास स्वामित्व था, ये स्वामी थे शुद्ध मुहावरेदार अंग्रेजी के, ठीक है। In the following extract Indian civilization and culture, ये जो हम लोग लेसन पढ़ रहे हैं, लेसन का नाम है इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर, भारतीय सभ्यता और संस्कृति। तो ये एक एक्सट्रैक्ट है, मतलब एक अंश है। तो इस अंश में Gandhi ji talk about, Gandhi ji बात करते हैं the sound foundation, मजबूत जड़ की। साउंड मतलब ऐसे आवाज भी होता है, लेकिन यहाँ पर साउंड का यूज किया गया है मजबूत के लिए, मजबूत पकड़ यानी नींव of Indian civilization. Indian civilization and culture जो, अ, लेसन है, जिसके राइटर कौन है, महात्मा गांधी। इस लेसन में महात्मा गांधी वर्णन किसका किए हुए हैं, तो इंडियन सिविलाइजेशन की मजबूत नींव के बारे में, उसकी पकड़ के बारे में।
Which has successfully withstood the passes of time, यानी जो समय बीतने के बावजूद भी ज्यों का त्यों खड़ा रहा या समय के साथ ज्यों का त्यों खड़ा रहा। The western पश्चिमी लोग, the western का मतलब पश्चिमी लोग, सिविलाइजेशन यानी मतलब हो गया वेस्टर्न सिविलाइजेशन का मतलब <clears throat> पश्चिमी सभ्यता। Which has the tendency to privilege materiality, देखिए पश्चिमी सभ्यता विच है जिसके पास टेंडेंसी प्रवृत्ति है या जिसकी प्रवृत्ति है टू प्रिविलेज विशेष अधिकार देने की, मेटेरियलिटी का मतलब भौतिकवाद यानी पदार्थ की, ठीक है, can not match बराबरी नहीं कर सकता द इंडियन सिविलाइजेशन, वह भारतीय सभ्यता की बराबरी नहीं कर सकता। That elevate the moral being, यहाँ पर जो डैट लगा है इंडियन सिविलाइजेशन के लिए लगा, इंडियन सिविलाइजेशन डैट यानी जो बढ़ावा देता है, किसकी बढ़ावा देता है, नैतिकता की। जबकि वेस्टर्न की बात हो रही है कि ये नैतिकता की बढ़ावा नहीं देता, ये तो मेटेरियलिटी यानी भौतिकवाद की बढ़ावा देता है। टेंडेंसी जो इसकी है, इसकी प्रवृत्ति जो है वह विशेष अधिकार देना है पदार्थ की पूजा की, इसी को हम लोग कहते हैं भौतिकवाद, ठीक है। तो ये अभी आप लोग जो पढ़े इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर के जो राइटर हैं महात्मा गांधी, हमारे राष्ट्रपिता, इन्हीं के बारे में ये बताया गया। इससे आप लोगों के एग्जामिनेशन में ऑब्जेक्टिव एक से दो नंबर का पकड़ा जा सकता है, ठीक है।